तो आप लोग देख रहे हैं कुछ भी और आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन पकोड़ा तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं इसके जो हमें मसाले चाहिए उसके अंदर हमने लिया है वन टी स्पून नमक वन टी स्पून लाल मिर्च और खुटाव धनिया यह भी तकरीबर वन टी कुटावा और रखुटी अद्रक यह तोड़ा बत अपर निचे हो सकता है आप ने टेस्के मताबिक ही सारे जो है मसाले डालने होते हैं और यह तकरीबर जो है वन टेबल स्पून के करीब लसन का राजसा तो इसकंदर हम मसाले डाल के एक पेस्ट बनाएंगे जो के हम जिस तकरीबर एक किलो के करीब है और इसकी हमने क्यूप्स कटिंग कर दीए तो चले है इसको मैरिनिट करते हैं जी तो यह हम मसाले मिक्स करने लगें एक बाल आप लेलें बड़ा और उसमें हमने रस दाल यह रस भी हमने थोड़ा ही दाले है ताके खटाना हो जाए प्कुंके जब हम पुगोडों का मसाला दियार कर रहे होंगे बेसन के अंदर तो यह मिक्स कर लेंगे मैं अधर से आपस को मिक्स कर लें खुड़ा उसके बाद चिकन को अंदर दाल देंगे सारा एक साथ दाल लें अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लें यह अब हम तो इसको ओरनाइट मेरिनेशन पर रख देंगे इसको भी फ्रिज मेरा फरूंगे कावर करके तो उसके बाद पिर कल अफ़तारी के टाइम हम इसको पुड़ रहेंगे तो वैसे तो मेरिनेशन के लिए तीन-चार घंटे भी बहुत होते हैं तो व्यूंके चिकन है इतना बड़ मसला नहीं है लेकिन यह के हम इसको भी कर रहें जी तो यह मैं मिक्स कर लिए इसमें चार्ट मसला हम दालने लगें थोड़ा सा तो आप भी टेस्ट के मताब भी जो मर्ज़ियाप एड़ कर सकते हैं तो बस इसको हम मिक्स कर लेंगे और फिर रैप कर केस को प्रिज में रख लेंगे तो इन चिकन प्रकोड़ा के साथ हम नहीं जैसे के आपको पहले इमलिक चिट्टी प्रेंटिस काई ती हम वो इसमाल करेंगे आज चिप्स के साथ भी मैंने काई और बहुत मज़गी बनी तो आप लोगो इसको जरूर ट्राइ करें उसका लिंक में उपर दे दूँगा अगर किसने नहीं देखिए हमने एक टेबल स्पून ऐल दाल दी है नॉस्ट्र पैन में और इसमें हम चिकन दाल रहे हैं जो मेरिनेटर ले रखा हुआ हमने तो यह जब तक गल जेगा तब त अजिए तो यह हमने इसको ठाके राख दिये मेटिम चाह आश के उपर तो यह जब तक गलेगा तब तक इसको हम स्टीम में रणड़ देना है कर दो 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 करे कर दो कर दो कर को दो कर दो कोजाए कर दो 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 कर दो